हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। तो आज हम करेंगे जुलाई सेकेंड वीक के Important Current Affairs. तो जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आपको एक अपडेट दे दूं, हम लोगों ने जनवरी से लेके जुलाई तक के Important Current Affairs को डिस्कस करा है। अलग अलग सेगमेंट्स में हम लोगों ने उसको अपलोड करा है। आप लोग इस एक बार उस प्लेलिस्ट को भी देख लीजिएगा। और कोशिश ये रहेगी कि जल्द से जल्द हम लोग इस महीने के करंट अफेयर्स को खत्म करके अगस्त के शुरू कर दें। ये लेक्चर सीरीज थोड़ा सा लेट हुआ है, बट इस लेक्चर सीरीज में हम लोग गैप नहीं पड़ने देंगे। वीकली करंट अफेयर्स आपके एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको ध्यान से सुनिएगा। साथ ही साथ अब सिर्फ एक दिन के लिए ये आप लोगों का जो एक स्पेशल डिस्काउंट ऑफर था, मानसून खत्म हो रहा है तो ये ऑफर भी खत्म हो रहा है, तो आप लोग इसको हमारी ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं। आप हमारी ऐप को डाउनलोड करके किसी भी कोर्स के लिए अगर परचेज करते हैं, आप एक बार कोड यूज कर लीजिएगा, आपको बीस परसेंट डिस्काउंट जो है वहां पे मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज की क्लास को बिना ज्यादा टाइम वेस्ट किए। सबसे पहला क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे है। रिसेंटली एक थ्रेड्स ऐप जो है वो बनाई गई है। ये एक नई तरीके का एक माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म बनाया गया है। देखो, माइक्रो ब्लॉगिंग प्लेटफॉर्म्स की अगर बात करी जाए तो आप लोगों ने इसमें, अगर मैं बात करूं तो आपने आ, कहीं किसी हद तक ट्विटर जो था वो भी था। यहाँ पे दो न्यूज है। थ्रेड्स ऐप जो है ये किसके द्वारा बनाई गई है? अभी तक बहुत सारे हमारे बच्चे भी ऐसे हैं जिन्होंने इसको डाउनलोड करके वहां पे अपने आप को आ, इसको यूज करना भी शुरू कर दिया होगा। देखो ये किसके द्वारा शुरू किया गया है? ये करा गया है मेटा के द्वारा। मेटा का पहले नाम था फेसबुक, ठीक है। तो फेसबुक ने किसको खरीदा था? फेसबुक ने खरीदा था इंस्टाग्राम को। और ये इंस्टाग्राम का ही एक फीचर आप लोग मान सकते हैं जो एक नई ऐप की फॉर्म में आया है जिसका नाम है थ्रेड ऐप, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ से डायरेक्ट अपनी इंस्टा आईडी से जो है लॉगिन कर सकते हैं। इसी के साथ साथ एक और न्यूज इंपॉर्टेंट है, जो ट्विटर है, अब इसका नाम जो है वो बदल दिया गया है। इसका जो आइकॉनिक जो एक ब्लू बर्ड था उसको भी हटा दिया गया है, लेकिन वो ब्लू बर्ड न्यूज में बहुत रहेगा। आप लोगों से पहला क्वेश्चन है कि वो ब्लू बर्ड था कौन सा। अब ये जो है इसका नाम क्या हो चुका है? इसका नाम हो चुका है एक्स। सिर्फ एक्स ये चीज है। अब आप लोग यहां से आइडिया भी लगा सकते हैं। ट्विटर को किसने खरीदा है? 44 बिलियन यूएस डॉलर की जो डील थी ये पेपर में पूछी जा चुकी है, दोबारा पूछी जा सकती है। ये बहुत बड़ी डील करी थी एलन मस्क ने, जिस जो किसके फाउंडर है, किसके मालिक हैं, तो ये है स्पेस एक्स के बी। तो देखो ये जो एक्स वर्ड है इसको बहुत ज्यादा यूज करते हैं, तो अब ट्विटर का नाम भी हटा के क्या कर दिया गया है, एक्स। तो यहाँ पे इसको भी याद रखिएगा। और ये जो थ्रेड ऐप है ये भी किसके लिए करा गई है लॉन्च? ये करी गई है आ, मेटा के द्वारा, ठीक है। अगर पेरेंट कंपनी पूछी जाएगी कौन सी है तो वो है मेटा। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग, कौन सी कंपनी ऐसी है जिसने एक एमओयू साइन करा है एनएचएआई के साथ, यानी कि National Highway Authority of India के साथ, ताकि वो एक टेक्निकल सर्विसेज देगी रोड सेफ्टी के ऊपर। अब ये जो टेक्निकल सर्विसेज प्रोवाइड करेगी इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है टीएचडीसी इंडिया लिमिटेड। इन्होंने एमओयू साइन करा है एक एनएचएआई के साथ। अब ये यहाँ पे काम करेंगे इनके साथ मिलके, और कोशिश यहाँ पे ये की जाएगी इस पूरी डील में अगर मैं बात करूं तो एक और अगर टी एच डी डी सी की बात की जाए तो ये किस कंपनी के अंडर काम करती है, अगर आपसे पूछा जाए तो ये काम करती है एनटीपीसी के अंडर। कई बार अगर डायरेक्ट पूछा जाएगा तो ये भी याद रखना है। अब एनटीपीसी को फुल फॉर्म है national thermal power corporation limited, इनके अंडर यहाँ पे ये काम करती है। तो इन्होंने एक एमओयू साइन किया है, तो यहाँ पे इसको याद रखना है। एनएचएआई के मिनिस्टर कौन है अभी? तो एनएचएआई के मिनिस्टर, सॉरी एनएचएआई के नहीं, अ, हमारे road highway authority, road highway transport के मिनिस्टर कौन है? तो वो है नितिन गडकरी जी। ठीक है, इनका नाम भी यहाँ पे याद रखना। नेक्स्ट पे आते हैं, इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन आईएयू ने नेम कर, एक माइनर प्लैनेट जो है उसका नाम किसके नाम के ऊपर रखा है? और साथ ही साथ ये पहले ऐसे इंडिया के प्रोफेशनल मेटेओर एस्ट्रोनॉमर थे और अदर तीन साइंटिस्ट यहाँ पे है जिनके के ऊपर करा गया है। तो पहले तो इसका नाम याद रखिएगा कि क्या रखा गया है, इसका नाम जो है किसके नाम के ऊपर रखा गया है ये पूछा जाएगा। तो ये यहाँ पे याद रखना, इसका नाम रखा गया है अश्विन शेखर सेकर के द्वारा, के नाम के ऊपर रखा गया है इस प्लेनेट का नाम। ठीक है, ये किसने फाइंड करा है, किसने ढूंढा है, तो इनके नाम भी याद रख लेना तीन साइंटिस्ट के। लेकिन यहाँ पे ये जो प्लेनेट है जो रखा गया है यहाँ पे ये ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा कि किसके नाम पे रखा गया है। ये रखा गया अश्विन शेखर के नाम पे, जो कि पहले प्रोफेशनल एस्ट्रोनॉमर थे, तो इनको भी यहाँ पे आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी कंपनी ऐसी है जिसने एक एमओयू साइन किया है वोएगर स्पेस के साथ to explore launch and deployment opportunities for small satellites orbited by small satellite launch vehicle SSLV और पीएसएलवी के यहाँ पे किसने एमओयू साइन करा है कि जो डिप्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज होंगी जो स्मॉल सैटेलाइट्स की होती हैं, तो यहाँ पे किस कंपनी ने ये एमओयू साइन करा है, तो ये आपको पहले याद रखना है। इस कंपनी का नाम क्या है? इस कंपनी का नाम है एनएसआईएल, यानी कि न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड। देखो जो न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड है ये सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है, इसको भी याद रखना। इन्होंने यहाँ पे ये एक एमओयू साइन करा है ताकि ये करेंगे। अभी तक ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्यों बनते हैं, आप देखो थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। पहले हम लोग जितना भी काम करते थे सैटेलाइट्स के ऊपर, वहां पे आप लोगों को नाम देखने को मिलता था इसरो का। ठीक है, इसरो ही मैक्सिमम चीजें जो हैं, अगर मैं इंडिया की बात करूं तो वहां पे देखने को मिलता है। लेकिन अब स्पेस सेगमेंट में बहुत सारे प्राइवेट प्लेयर्स भी उतर रहे हैं, जिसमें स्काई रूट आ गया, आपका अग्निकुल आ गया, तो ये सब जो अब यहाँ पे आ रहे हैं, तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के क्वेश्चन जो बनते हैं उसमें ये क्वेश्चंस जो है वो पूछे जाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो यहाँ पे इसीलिए ये क्वेश्चन जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर मैं इस कंपनी की बात करूं, वाइगर स्पेस की अगर मैं बात करूं, तो ये ऑलरेडी जो है कस्टमर्स की जो सैटेलाइट्स हैं उसको ऑलरेडी पीएसएलवी दो पीएसएलवी मिशन में ऑलरेडी ये सक्सेसफुली जो है फ्लाई कर चुकी हैं। तो इसीलिए यहाँ पे ये N S I S N S I L का ये यहाँ पे जो कोलेबोरेशन इनके साथ हुआ है तो काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा और काफ़ी न्यूज़ में भी ये था। नेक्स्ट नेक्स्ट पे बात करते हैं हम लोग एक बारी वर्ल्ड किशवाहिल लैंग्वेज डे, ये ऑब्जर्व करा जाता है यूनेस्को के द्वारा हर साल किस डेट को। देखो हर साल ये सात जुलाई के दिन किया जाता है। अब यहाँ पे जो क्वेश्चन है, ये जो आप लोग देख रहे हैं, इसकी एक थीम भी थी unleashing Kiswahili potential in the digital era. तो यहाँ पे इसको याद रखना। अब यहाँ पे अगर बात की जाए, जिन्हें आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये जो बच्चे आप देख रहे हैं, ये पर्टिकुलर एक कम्युनिटी है जिसको इस डे को ऑब्जर्व किया जाता है ताकि जो इनका कल्चरल डाइवर्सिटी है या फिर अवेयरनेस फैलाई जाए आ, कि किस तरीके से जो सिविलाइजेशन है ये चेंज हो रही है। और यहाँ पे इनको आपको बस इतना याद रखना है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा क्योंकि रिसेंट था, न्यूज़ में था, तो ये आपको पता होना चाहिए। इसी तरीके से हम लोग बहुत सारी अलग अलग लैंग्वेजेस जो है उनके डे सेलिब्रेट करते हैं, खासतौर पे वो करते हैं जो यूनाइटेड नेशंस की ऑफिशियल लैंग्वेजेस मानी जाती हैं, तो वो सब चीज़ें अलग है, ये न्यूज़ उसमें था इसलिए आपको ये भी पता रखना है क्योंकि जो आपके एग्जाम जैसे कहने कि जल्दी आने वाले हैं तो इस तरीके का हो सकता है कोई एक आधा क्वेश्चन आपको देखने को मिल जाए। ईसीआई यानी कि इलेक्ट्रोल ईसीआई और ईटी, अगर यहाँ पे बात करूं, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने एक एमओयू साइन करा है इलेक्टोरल ट्रिब्यूनल के साथ, ताकि एस्टेब्लिश करेंगे एक institutional framework for their ongoing cooperation in the field of election management and administration. अब यहाँ पे ये किस कंट्री का इलेक्टोरल ट्रिब्यूनल है जिसके साथ हम लोगों ने ये एमओयू साइन करा है? तो देखो ईसीआई की अगर बात करें, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, इन्होंने यहाँ पे बात करी है, ये एक एमओयू साइन किया गया है, ये करा गया है पनामा के साथ। अब आपके सिलेबस में कई बार आपने देखा होगा कंट्रीज और कैपिटल्स पूछी जाती हैं, तो पहला क्वेश्चन तो यहाँ पे यही बनता है कि पनामा की कैपिटल क्या है। तो पनामा की कैपिटल बहुत आसान है, पनामा की कैपिटल है आपकी, आ, बताइए अगर किसी बच्चे को पता है तो पनामा की कैपिटल है पनामा सिटी। बहुत आसान है ये, पेपर में बहुत बार ये क्वेश्चन भी आता है, कंफ्यूज हो जाते हैं कई बार बच्चे तो। लेकिन यहाँ पे याद रखना ये एमओयू जो साइन किया गया है, ये एमओयू प्रॉपर साइन करा गया है कि अब से जितना भी आ, कोशिश की जाएगी कि हेल्प करने की यहाँ पे पनामा में भी जो इलेक्टोरल ट्रिब्यूनल है यहाँ पे उन्हें, ताकि एक फ्रेमवर्क सेट करा जाए और जो भी इलेक्शन मैनेजमेंट होती है या जो एडमिनिस्ट्रेशन होती है उस पर काम करने के लिए यहाँ पे इनकी हेल्प करी जाए। नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सेकंड रुकिएगा, एक सेकंड रुकिएगा थोड़ा सा जी, एक सेकंड।
जी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे है। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने इंडिया के साथ एक ऑपरेशन करा है कंडक्ट, ताकि जितने भी इलीगल मेडिकल प्रोडक्ट जो है जो शिप करे जाते हैं इंटरनेशनल मेल सिस्टम में, तो इसको जो है ढूंढा जाए। तो यहाँ पे अगर बात की जाए तो ये जो ऑपरेशन था इसका नाम क्या रखा गया था? जो इलीगल ड्रग्स जो सप्लाई होते हैं उसका नाम क्या रखा गया है यहाँ पे बताइए। तो देखो इसका नाम याद रखना, इसका नाम था ब्रॉडर स्वॉर्ड। तो बहुत इंपॉर्टेंट होगा ये, इनफैक्ट आज के जितने भी Current Affairs हैं पहले क्वेश्चन में सबसे इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट इसको मार्क कर दीजिएगा। ये एक ऐसा अपने आप में जो शुरू किया गया है, ये कब से कब तक चला गया? ये 12 से 23 जून तक चला गया था। लेकिन कोशिश यहाँ भी की रही थी कि जितनी भी यहाँ से चीज़ें जाती हैं या वहाँ से यहाँ आती है उसमें कोई भी इलीगल ड्रग्स इसमें शिपमेंट में ना हो। तो यहाँ पे इसको ध्यान में रखने के लिए ये जो एक पूरा ऑपरेशन है ये चलाया गया था। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं। कौन सी कंट्री ऐसी है जिसने रिसेंटली ज्वाइन करा है champions group of the global crisis response group CGRG? तो देखो यहाँ पे अगर बात की जाए ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि इसमें ज्वाइन करा है इंडिया के द्वारा। सबसे रिसेंटली अगर आपसे पूछा जाएगा सी सी जी सी आर जी का लेटेस्ट जो मेंबर ऐड हुआ है वो कौन सा है? ग्लोबल क्राइसिस रिस्पांस ग्रुप का यूनाइटेड नेशन के द्वारा ये बनाया गया है। तो इसमें जो लेटेस्ट एडिशन हुआ है वो हुआ है इंडिया का। अनाउंस करा था मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने, जिसके मिनिस्टर हैं इस समय एस जयशंकर जी। आप यहाँ पे फोटो भी देख सकते हैं, यहाँ पे नरेंद्र मोदी जी की फोटो आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे एक वर्चुअल मीटिंग के दौरान यहाँ पे कहा गया था कि ये जो है अब यहाँ पे जो है इंडिया अब इसका एक पार्ट बन चुका है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान में रखिएगा। ये क्वेश्चन ये क्वेश्चन और पहले वाला क्वेश्चन, दोनों क्वेश्चंस आपको किसी ना किसी एग्जाम में जरूर देखने को मिल जाएंगे। और इसकी फुल फॉर्म भी याद रखिएगा कि G C R G C R G group है कौन सा है। नेक्स्ट पे आते हैं, लाइफ इंश्योरेंस कंपनी जो है हमारी एल आई सी जिसे हम कहते हैं, इन्होंने रिसेंटली बेस्ट इंश्योरर इनोवेशन का जो अवार्ड है आ, वो जीता है। देखो यहाँ पे क्वेश्चन जो है ये थोड़ा सा मैं गलत बोल चुका हूँ। कौन सी ऐसी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है? एक तो लाइफ इंश्योरेंस कंपनी जो है वो अलग है, वो अलग है आप लोग जो समझ रहे हैं और जो मैं समझा था, लेकिन यहाँ पे क्या है, कौन सी ऐसी लाइफ इंश्योरेंस कंपनी है इंडिया की जिसने जीता है best insurer innovation award for the Asia Pacific region at world world digital insurance awards. तो देखो ये अवार्ड जीता गया है बजाज अलायंस के द्वारा। बजाज अलायंस का जो लाइफ इंश्योरेंस है उसने ये अवार्ड जीता है, तो यहाँ पे इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं।
कौन सा ऐसा इंडियन बैडमिंटन प्लेयर है जिन्होंने रिसेंटली मेन सिंगल फाइनल जीता है बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन का जो योनेक्स कनाडा ओपन हुआ है, तो वहां पे कनाडा ओपन में किसने जीता है यहाँ पे? देखो मेन सिंगल फाइनल बैडमिंटन की अगर बात करूं तो बैडमिंटन में इंडिया की टीम बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है, इंडिया के जो प्लेयर्स हैं बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। एक टाइम पे आ, बाहर की कंट्रीज जो थी इंडोनेशिया, चाइना, ये मलेशिया, ये बहुत डोमिनेट करती थी स्पोर्ट्स को, लेकिन अब यहाँ पे इस टाइटल को जैसे आप देख सकते हैं कनाडा ओपन को जीता गया है किसके द्वारा, लक्ष्य सेन के द्वारा। तो यहाँ पे क्वेश्चन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट बनता है, पेपर में एक डायरेक्ट पूछा जाएगा कि ये कौन से स्पोर्ट्स से बिलोंग करते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो आप नाम देख रहे हैं यहाँ पे रनके रेड्डी जी और इनके साथ एक और प्लेयर हैं। अब ये होमवर्क आपको मैं दे रहा हूँ, मैंने ये स्पोर्ट्स के जो छह महीने के करंट अफेयर करवाए थे, इन्होंने बहुत सारे मिक्स डबल जीते हैं। आपको बताना है कि सात्विक साईराज रनके रेड्डी के साथ कौन थे दूसरे प्लेयर जिन्होंने मिक्स्ड जो होते हैं डबल, जो डबल्स में जीता है, तो उनका नाम आपको यहाँ पे बताना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। नेक्स्ट पे चलते हैं हम लोग। देखो अहमदाबाद ने अभी क्या किया है, ये चेयर सिटी बनी है ऑफ अर्बन ट्वेंटी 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 थ्री की, जिन्होंने दो दिन का यू ट्वेंटी मेयोरल समिट जो है वो होस्ट करा है किस सिटी में। अब देखो यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये आ, अपने आप में ही थोड़ा सा <clears throat> अलग है। अब यहाँ पे क्या है, देखो ये दो चीजें हैं, पेपर में दो तरीके से पूछी जाएगी। पहला आपसे पूछा जाएगा यू ट्वेंटी है क्या, ठीक है। तो यू ट्वेंटी क्या है यहाँ पे, तो ये याद रखना है जो सिटी ऑफ अर्बन ट्वेंटी है इसकी अगर आपसे पूछा जाएगा चेयर सिटी कौन सी है, ठीक है, तो पहला क्वेश्चन का आंसर याद रखना कौन सी है, जो ऊपर लिखा हुआ है अहमदाबाद, ठीक है, यहाँ पे क्लियर है। तो दूसरा क्वेश्चन क्या है कि यू ट्वेंटी का, अब जैसे हम लोग जी ट्वेंटी देख रहे हैं, जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंटशिप किसके पास है, इंडिया के पास, लेकिन जी ट्वेंटी की अलग अलग जो मीटिंग्स है वो कहाँ पे हो रही है, इंडिया के अलग अलग स्टेट्स में, यूटीज में हो रही है। वैसे ही जैसे यू ट्वेंटी चेयर सिटी कौन सी है, तो वो है अहमदाबाद, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे अगर पूछा जाएगा यू ट्वेंटी में मायोरल समिट कहाँ पे हुआ है, तो यहाँ पे याद रखना ये कहाँ पे हुआ है, ये कंडक्ट हुआ है गांधीनगर में, ठीक है। तो ये इसका आंसर हो जाएगा। पेपर में देख लेना कि पूछा क्या है, तो उसके बाद ही इसका आंसर जो है वो मार्क करना। ये आपके आ, इस तरीके के क्वेश्चन जो है वो बहुत बहुत सारे बनते हैं। सी फोर्टी सिटीज हो गई, या फिर आपकी United Cities and local governments हो गई, यूसीएलजी जो हो गई। तो यहाँ पे ये चीज़ याद रखना, यू ट्वेंटी क्या है ये भी पता होना चाहिए। इसके अलावा अगर हम बात करें, और इसकी थीम तो वही चलती आ रही है वासुदेव कुटुंबकम, यानी कि one earth one family one future, ये थीम है। जी ट्वेंटी की भी यही थीम है और इसकी भी यही थीम है, दोनों को याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, July के महीने में ministry of petroleum and natural gas ने अनाउंस करा है कि नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड जो है अब वो एलिवेट कर दी जाएगी स्केड्यूल बी से स्केड्यूल ए कैटेगरी में सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। तो देखो यहाँ पे पहली चीज, और इसी तरीके के क्वेश्चन आपके बनते हैं कि ये है कहाँ पे, ठीक है। तो नुमालीगढ़ कहाँ पे है याद रखना। ये क्वेश्चन जो है ये स्टैटिक जीके में जब आप लोग कहते हो ना सर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं कि बहुत उटपटांग से कि नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड कहाँ पे है, हमें कैसे पता होगा कहाँ पे, तो इसीलिए पता होना चाहिए। जो भी क्वेश्चंस Current Affairs में होते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था प्रोजेक्ट चीता के दौरान मैंने बोला था कि कूनो नेशनल पार्क याद रखना, पूछा जाएगा कहाँ पे, और ये पूछा गया था पेपर में। तो वैसे ही नुमालीगढ़ रिफाइनरी लिमिटेड एनआरएल के अगर आप पूछा जाएगा कि कहाँ पे है तो ये असम में है। बाकी स्केड्यूल बी से ए किया गया, ये याद रखना जरूरी नहीं है, लेकिन आपको हाँ ये पता होना चाहिए कि ये है कहाँ पे। ये भी पता होना चाहिए कि आ, रिसेंटली किसको करा है, वो तो याद रखना ही है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि ये एग्जैक्ट किस स्टेट में है। नेक्स्ट में बात करते हैं, आरबीआई ने अभी रिसेंटली एक draft circular arrangement with card networks for issue of debit, credit and prepaid card जो है वो लॉन्च करा है, ताकि जितने भी ये कार्ड यूजर्स हैं इंडिया में उनको एम्पावर करा जाए with card network portability with effect from dash. तो ये कब से शुरू किया जाएगा कार्ड नेटवर्क पोर्टेबिलिटी? अब इसमें क्या होता है, अभी तक आपको अगर मैं अगर सिंपल लैंग्वेज में बताऊं, जैसे हम लोग पहले मान लीजिए यूज करते थे कोई मोबाइल फोन बीएसएनएल का हो गया, या फिर कोई जो है कोई एयरटेल का करता था, कोई वोडाफोन का करता था। तो जब जियो आया बहुत सारे लोगों ने क्या किया, बहुत सारे लोगों ने इसको पोर्ट करवाना शुरू करा, किसमें, जियो में करवाना शुरू किया। वैसे ही सेम अब आप लोग अगर कोई किसी बैंक का या किसी कंपनी का अपना कोई कार्ड यूज करते हैं, फिर उसमें तीनों आ जाएंगे, डेबिट, क्रेडिट और प्रीपेड कार्ड। तो अब आपको अगर मान लो किसी की सर्विस पसंद नहीं आ रही तो आपको किसी, जैसे आप लोग देखते हैं जोमेटो पे कोई स्पेसिफिक किसी कार्ड पे ज्यादा डिस्काउंट मिल रहा है, तो अब आप लोग चाहें तो अपने कार्ड को पोर्ट करवा सकते हैं। और ये जो सर्कुलर है, ये जो ड्राफ्ट सर्कुलर बनाया गया है, बहुत इंपॉर्टेंट होगा, इसको याद रखना, खास कर करके जो बैंकिंग एस्पिरेंट्स हैं जो इंटरव्यू के लिए जाएंगे और जो बाकी बच्चे हैं वो भी, कि ये कब से लागू होगा, तो ये शुरू होगा एक अक्टूबर 2023 से, ठीक है। अब यहाँ पे जो यूजर्स हैं मैंने आपको बता दिया, अब आप पोर्ट कर सकते हैं, यानी कि जैसे सेम मोबाइल फोन से पोर्ट करते थे वैसे अब आप यहाँ पे अपने कार्ड को भी पोर्ट करवा सकते हैं दूसरे किसी भी कार्ड में। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये इसको याद रखना। इसको कब से इफेक्टिव होगा ये भी याद रखना, आरबीआई के द्वारा ये निकाला गया है ये भी याद रखना, दोनों चीजें आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी कंपनी ऐसी है जिसने डिक्लेयर करा है the winner of the government e market place. देखो जेम पोर्टल जो है ये लॉन्च करा गया था रिसेंटली, अब, अब तो काफी टाइम हो चुका है जेम पोर्टल को लॉन्च किए हुए। N I C L, N I C I L के द्वारा जो लॉन्च करा गया था जेम पोर्टल, वो करा गया था 2017 में।
ठीक है, अब इस पोर्टल के दौरान क्या हुआ था, ये कहा गया था कि जितने भी मान लो कोई टेंडर है किसी भी गवर्नमेंट में, कोई भी डिपार्टमेंट है, अगर कहीं पे किसी को मान लो छोटी से छोटी चीज खरीदनी है, मान लो किसी को अपने डिपार्टमेंट में एसी लगाने हैं, तो पहले क्या होता था, जो लोकल वेंडर्स होते थे वो जाते थे अपने इन्फ्लुएंस के दम पे वो टेंडर्स को ले लेते थे और गवर्नमेंट वहां पे वो चीज़ों को है जो एक ट्रांसपेरेंसी जो थी वो नहीं बन पा रही थी। तो उन चीज़ों को रोकने के लिए गवर्नमेंट ने शुरू करा था एक ये portal government e market place. तो इसमें क्या हुआ था, जितने भी गवर्नमेंट के जो डिपार्टमेंट्स हैं, अब वो जैसे मान लो एसी भी लेना है, आपको जेम पोर्टल पे डालना है, जो जो रजिस्टर्ड वहां पे वेंडर्स होंगे वो उसके लिए बिड कर सकते हो, जिसकी बिड कम होगी उसको वो टेंडर डायरेक्टली मिल जाएगा। और ये सारा जो चीजें होंगी ये बिल्कुल ट्रांसपेरेंसी के साथ होगी। तो ये जो है ये शुरू करा गया था। अब इसके अकॉर्डिंग ही बहुत सारे अवार्ड्स भी जो है वो टाइमली मिलते हैं, जैसे government of the winner of the government e market place award ये किसको मिला है? तो ये अवार्ड मिला है यहाँ पे एनएलसी इंडिया लिमिटेड को। ठीक है, यहाँ पे इसको याद रखना, एनएलसी को जो यहाँ पे है आ, ये मिला है। जितनी भी गुड्स एंड सर्विसेज होती हैं खरीद और जो बेचने की भी चीजें होती हैं गवर्नमेंट डिपार्टमेंट की, तो वो सब इस पोर्टल के थ्रू पे की जाती हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, एमडी कौन बने हैं माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के, जो रेजिग्नेशन दे दिया गया था अनंत महेश्वरी जी के द्वारा, जो पहले प्रेसिडेंट थे। अब जो नए प्रेसिडेंट बने हैं माइक्रोसॉफ्ट के, उनका नाम क्या है? इनका नाम है इरीना घोष। तो इनको भी याद रखिएगा, इसको बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना है। इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स खासतौर पे जो इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज होती हैं, जो इंडिया की, अगर इंडिया की यूनिट की बात करी जाए तो यहाँ पे जब भी कोई भी इस तरीके से अपॉइंटमेंट होती है तो वो पेपर में पूछी जाती है। तो इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट में इसको याद रखना। एमडी बने हैं माइक्रोसॉफ्ट इंडिया के, नाम क्या है इनका? इनका नाम है इरीना घोष। पहले कौन थे? पहले थे अनंत महेश्वरी, तो अब ये चेंज हो चुके हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, United Nation World Population Day हर साल मनाया जाता है किस तारीख को? तो हर साल ग्यारह जुलाई को जो है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे के रूप में मनाया जाता है। इसकी थीम ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसको याद रख लेना, अपने नोट्स में नोट कर लीजिएगा। Unleashing the power of gender equality, uplifting the voice of women and girls to unlock our world infinite possibilities. ठीक है, मैं रिपीट कर देता हूं, इसको नोट कर लीजिएगा अपने नोट्स में। Unleashing the power of gender equality, uplifting the voices of women and girls to unlock our world's infinite possibilities. पहली बार ये कब ऑब्जर्व करा गया था? तो पहली बार ये 1987 में बनाया गया, ऑब्जर्व करा गया था इस दिन को। ठीक है, तो इस बार जो ये दिन मनाया गया है ये कब मनाया गया था? देखो 1987 में हम लोगों ने क्यों मनाया था? 1987 में हम लोगों ने इसलिए मनाया गया था क्योंकि तब जो वर्ल्ड पॉपुलेशन थी वो पांच बिलियन, यहाँ पे यूएस डॉलर अब आदत हो चुकी है, पांच बिलियन जो है वो टच करा था उस मार्क को। और अभी की बात करें तो ये अब आप लोगों के सामने है कि कहाँ तक पहुंच चुके हैं। और पहला वर्ल्ड पॉपुलेशन डे 1990 में मनाया गया था। एग्जैक्ट अगर मैं बात करूं 1987 में जो है दिन मनाया गया था वो था डे ऑफ फाइव बिलियन। देखो यहाँ पे भी अब कंफ्यूजन मैं क्लियर कर देता हूं। 1987 डे जो था वो यही था 11 जुलाई। तब क्या मनाया गया था? तब था डे ऑफ फाइव बिलियन। क्यों? क्योंकि तब पांच बिलियन जो है पॉपुलेशन दुनिया की टच करी थी। लेकिन 1990 में ये जो दिन था ये पहली बार वर्ल्ड पॉपुलेशन डे के रूप में मनाया गया था। ठीक है, अब यहां पे कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए कि पॉपुलेशन डे पहली बार था 1990 में, लेकिन 1987 को 11 जुलाई को मनाया गया था डे ऑफ फाइव बिलियन, और इसी वजह से ये मनाया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। अब ये कौन है जो पूरा ध्यान रखता है? ये रखता है यूएनपीएफए, यानी कि United Nation Population Fund. Headquarter कहां पे है? हेडक्वार्टर है आपका न्यूयॉर्क में। ठीक है, इसका एक मोटो भी है, वो भी याद रख लेना। अब इसका मोटो क्या है इस पूरे ऑर्गेनाइजेशन का? Ensuring rights and choices for all. ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं हम लोग। <clears throat> वापस से यूएनडीपी की अगर बात कर रहे थे हम लोग, अब यहाँ पे क्या है, ये अलग है, इसको ध्यान रखना। According to United Nation Development Programme and the Oxford Poverty and Human Development Initiative OPHI, एक ग्लोबल मल्टीडायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स जो है वो किया गया था रिलीज जुलाई के महीने में। कितने ऐसे लोग हैं जो कि पॉवर्टी से बाहर निकले इंडिया में विद इन जस्ट 15 इयर्स। तो ये देखो, ये जो डेटा है ये बहुत ही एक अच्छा डेटा है। आप लोग मान लीजिए कि जो है 55% जो है डिक्रीज जो देखने को मिला 2005-6 के डेटा के हिसाब से, और 16% डिक्रीज देखने को मिला 2019-21 के कंपैरिजन में। तो ये जो डेटा है, ये कितने ऐसे लोग हैं जो बाहर निकले हैं, तो वो है 415 मिलियन। ठीक है, तो ये 415 मिलियन लोग जो हैं वो पॉवर्टी से बाहर निकले हैं पिछले 15 साल में। ये कौन रिपोर्ट दे रहा है? यूनाइटेड नेशन रिपोर्ट दे रही है, यूएनडीपी रिपोर्ट दे रही है। तो इसको यहाँ पे याद रखिएगा, ये नंबर ही आपको याद रखना है, डायरेक्ट नंबर भी पूछा जाता है कई बार। According to the fifth edition of survey on digital and sustainable trade facilitation by the United Nations Economic and Social Commission for Asia Pacific, इतना बड़ा नाम। Released in July 2023, which country has emerged as the best performing country in the South Asian region in term of trade facilitation? तो देखो ये जो न्यूज़ है इतने बड़े नाम वाली, ये तभी आती है जब यहाँ पे टॉप इंडिया ने किया, और जब इंडिया ने टॉप किया होता है इस तरीके में, अगर मैं बात करूं ट्रेड फैसिलिटेशन की बात की जाए, साउथ एशियन रीजन में बेस्ट परफॉर्मिंग कंट्री बनी है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको बस आप लोगों को याद रखना है। यूएनएसकैप, यूनेस्कैप या जिस भी तरीके से आप इसको बोल सकते हैं, तो यहाँ पे जो आया है ये डेटा यहाँ पे है, और इनका स्कोर बहुत ही अच्छा रहा है इंडिया का। 2021 में 90% था, अगर 2023 की बात करें तो 93.55% ये जो स्कोर है यहाँ पे किया गया है। अब यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, क्योंकि आपके सिलेबस में है कि इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, रीजनल ऑर्गेनाइजेशन, इनके हेडक्वार्टर्स आमतौर पे यूएन का, यूएन का कहाँ पे, यूनेस्को का कहाँ, ये सबको पता है। अगर आपसे पूछा जाए यूएनएस कैप का कहाँ पे है, ठीक है, अब ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इसको याद रखना है आप लोगों को। अब इसका पूछा जाएगा हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो याद रखना ये है बैंकॉक में। और ये किस तरीके से, जैसे आप लोगों को मैंने बताया था, अब मेरे को बता दो, एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ, नैरोबी में किसका हेडक्वार्टर है, यूएन की कौन सी ऐसी है जिसका हेडक्वार्टर नैरोबी में है, और इसका याद रखिएगा बैंकॉक में है, थाईलैंड में है, तो इसका भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं, देखो कौन से ऐसे बैंक हैं जिन्होंने रिसेंटली कंट्रीब्यूट करा है 27 बिलियन यूएस डॉलर। अमाउंट देख सकते हैं, ये बहुत बड़ी अमाउंट है, 27 बिलियन जो कंट्रीब्यूट करा गया है for India's green growth during the international conference on green hydrogen. देखो ये जो ग्रीन हाइड्रोजन है ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी तक आप लोग ईवी के बारे में सुनते आ रहे होंगे, इलेक्ट्रिक व्हीकल है, ये है, बट आने वाले 5 से 6 साल में आप लोग खुद एक जो बूम देखेंगे वो इंडिया का देखोगे हाइड्रोजन की फील्ड में, जो हम लोग यहाँ पे काम कर रहे हैं। ये जो तीन बैंक हैं, मैं आपको तीनों का बता दूं, ये तीनों नाम जो आप यहाँ पे देख रहे हैं, इन तीनों ने ये कहा है कि ये इसमें इन्वेस्ट करेंगे। तो ये कौन कौन से हैं? World Bank, European Investment Bank और एशियन डेवलपमेंट बैंक, यानी कि इन तीनों ने ये कहा है। और अमाउंट को भी याद रखना, ये 27 बिलियन यूएस डॉलर होगा जो इंडिया की ग्रीन ग्रोथ के लिए यहाँ पे मिले हैं। ठीक है, तो ये पॉइंट आप यह लोग याद रखना। अब बात करते हैं ये जो इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस हुई है ग्रीन हाइड्रोजन की, ये कहाँ पे हुई है? तो देखो ये हुई है न्यू दिल्ली में, जो हमारा विज्ञान भवन है वहां पे ही ये जो इवेंट है इसको करवाया गया है। अब मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा कि ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में मैं इतना ज्यादा स्ट्रेस क्यों दे रहा हूँ। देखो यहाँ पे इस चीज को आप लोगों को पता होना चाहिए कि इंडिया का अगर आपसे पूछूं कि क्या रैंक है globally in terms of installed renewable energy capacity, ठीक है, तो इंडिया का रैंक क्या है यहाँ पे? तो इंडिया जो है दुनिया की फोर्थ लार्जेस्ट कंट्री है जो कि इस टाइम पे रिन्यूएबल एनर्जी को इंस्टॉल कर रही है, जो अपने कॉस्ट इफेक्टिव सोलर या विंड पावर जनरेशन पे काम कर रही है। और इसी के अलावा एक नया मिशन भी लॉन्च करा गया है, वो कौन सा है? वो है।
<coughs> Sorry, national green hydrogen mission, ठीक है। तो ये भी यहाँ पे याद रखना है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इसको लॉन्च करा गया था। आ, अगर पब्लिक सेक्टर्स की बात करूं तो पब्लिक सेक्टर यूनिट जितनी भी है हम लोगों की, उन सब ने ये कहा है कि वो एक मिलियन मैट्रिक जो टन है, एक मिलियन मैट्रिक टन जो ग्रीन हाइड्रोजन होगा उसको कब तक करेंगे, 2030 तक, ठीक है। तो ये बहुत छोटे से चीजें हैं, अभी बहुत बड़ी बड़ी चीजें जो है उस पर इंडिया काम कर रहा है। तो और, और एक और चीज बता दूं, ये जो पी एस यूज है आप लोगों को बता दूं, अब आप लोगों को जैसे हम भी किसी डिपार्टमेंट में काम करते हैं जो भी है, उन बहुत सारे हेडक्वार्टर्स में क्या है आप लोगों ने देखा होगा सोलर पैनल्स इंस्टॉल्ड है, यानी कि उनकी जो बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स के जो रेंट है वो उनके बिल्कुल जीरो है, वो खुद उतनी जो है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहे हैं, बाकी चीजें जनरेट कर रहे हैं, ताकि उन लोगों को उल्टा वहां से भी प्रॉफिट जो है वो देखने को मिल रहा है। तो ये बहुत ही एक अच्छी चीजों में है जो टाइम हो रहा है। और ये अमाउंट याद रखिएगा 27 बिलियन आपसे डायरेक्ट पूछा जा सकता है। नेक्स्ट पे बात करते हैं हम लोग, इंडिया ने अभी रिसेंटली एक पार्टनर करा है to launch trade transactions in rupees to reduce the dependency dependency on the US dollar. देखो अभी तक हम लोग जितना भी ट्रेड करते हैं, मैक्सिमम ट्रेड जो हम लोग करते हैं वो किस पे करते हैं, वो करते हैं यूएस डॉलर में, ठीक है। और ये सिर्फ हमारी नहीं है, बहुत सारी कंट्रीज इसमें काम करती हैं। इसी वजह से क्या होता है, यूएस डॉलर के कंपैरिजन में रुपी जो है वो बहुत वीक पड़ जाता है। लेकिन अब जो हम लोगों की डिपेंडेंसी है रुपी पे, उसको कम, डॉलर पे उसको कम करने के लिए हम लोगों ने क्या शुरू किया है, इंडियन गवर्नमेंट ने ये शुरू किया कि भैया अब हम रुपीस में ही यहाँ पे डील करेंगे। अब जैसे रशिया पे आप लोगों ने देखा होगा जब सैंक्शंस लगाए गए थे यूएसए के द्वारा कि भैया अब आप लोग अपनी जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं या जो आप लोग गैस बेचते हैं या चीज़ें बेचते हैं वो आप नहीं बेच पाओगे, आ, तो उस टाइम पे इंडिया ने यहाँ पे क्या किया था, इंडिया ने कहा था ठीक है हम खरीदेंगे लेकिन जो डील होगी वो रुपी में होगी। तो इस वजह से रुबल जो आप लोगों ने देखा होगा, रशिया की अगर बात करूँ, इतनी सैंक्शन लगने के बाद भी रशिया का जो रुबल है, करेंसी जो है वो वीक नहीं हुई, ठीक है। ये सब चीजें जो है इंडिया भी अब किसी हद तक उस पर काम कर रहा है। तो किस कंट्री के साथ अब हम लोगों ने ये करा है, तो हम लोगों ने ये पहला कोशिश करी है बांग्लादेश के साथ कि हम अब इनिशिएट करेंगे जितनी भी ट्रांजेक्शन वो होंगी भैया रुपीज में। अब आप लोगों को भी आसानी हो जाएगी और हम लोगों को भी यहाँ पे जो है डिपेंडेंसी जो हमारी है वो कम हो जाएगी। ये एक एग्रीमेंट साइन करा गया है। और अगर बात करें जो ट्रेड गैप है वो भी काफी कम हो जाएगा इसके बाद। और अगर मैं बांग्लादेश की बात करूं तो इंपोर्ट जो वो करते हैं वो कितने सालाना कितना होता है, वो 13.69 बिलियन का जो है यूएस डॉलर का जो है वो करते हैं। और एक्सपोर्ट की अगर बात करें तो 2 बिलियन का जो है बांग्लादेश एक्सपोर्ट भी करता है इंडिया में। अब वो रुपीस की फॉर्म में हो जाएगा, उनको भी कम हो जाएगा और इंडिया को भी जो है चीजें यहाँ पे रुपी की जो है स्ट्रॉन्ग जो होगा वो डॉलर के कंपैरिजन में वो बनना शुरू हो जाएगा। तो ये पार्टनर किसके साथ करा है? वो करा है बांग्लादेश के साथ। इंडिया ने अभी एक मेडल टैली को टॉप करा है कितने मेडल्स के साथ, जो एक thirty fourth international biology olympiad खेला गया था यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में, यूएई में ये खेला गया था। तो किस कितने मेडल्स के साथ इंडिया ने इस मेडल टैली को टॉप करा है? देखो ये जो एक इवेंट कर हुआ था thirty fourth international biology olympiad, इसमें इंडिया ने टोटल जीते हैं चार गोल्ड मेडल। ठीक है, चार गोल्ड मेडल यहाँ पे इंडिया ने जीते हैं, इसको याद रखना। और साथ ही साथ यहाँ पे एक और चीज याद रखना, पहली बार ऐसा हुआ है कि इंडिया के तरफ से जो चार लोग गए थे उन्होंने यहाँ पे मेडल जीता है। अगर बात करें इंडिया के साथ सिंगापुर ने भी यहाँ पे चार मेडल जीते हैं, गोल्ड मेडल जीते हैं। तो ये बेसिकली टाई था, लेकिन यहाँ पे आपको याद रखना है टॉप इंडिया ने करा है। नेक्स्ट पे आते हैं, इंटरनेशनल मलाला डे सेलिब्रेट करा जाता है अक्रॉस द ग्लोब, किस डे को यहाँ पे ये मनाया जाता है? हर साल बारह जुलाई को इंटरनेशनल मलाला डे के नाम से मनाया जाता है, ऐसे मलाला डे भी कहा जाता है। मलाला यूसुफ यूसुफई जो जई थी जो थी ये पाकिस्तान के एक एजुकेशन एक्टिविस्ट हैं और ये नोबेल प्राइज विनर भी हैं, तो यहाँ पे इनको याद रखिएगा। ठीक है, ये मलाला डे बहुत फेमस था और हुआ भी था और न्यूज़ में भी काफ़ी टाइम तक ये चीज़ें रही हैं, इनफैक्ट अभी भी हैं, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। कौन सी ऐसी स्टेट गवर्नमेंट है जिन्होंने रिसेंटली साइन करा है एक series of MOU with NTPC limited to enhance power infrastructure and clean energy generation. तो देखो ये जो एमओयू साइन करा गया है ये मेघालय के द्वारा करा गया है। मेघालय ने यहाँ पे इसको साइन करा है, गवर्नमेंट ऑफ मेघालय ने एनटीपीसी के साथ इसको करा है साइन, ताकि जितनी भी पावर इंफ्रास्ट्रक्चर होगा और जो क्लीन एनर्जी जनरेशन होगी उसको एनहांस करने के लिए यहाँ पे किया गया है। नेक्स्ट की बात करते हैं, जीएसटी डे आप लोगों को मैंने बताया था कि मनाया गया है। अब जीएसटी डे की अगर मैं बात करूं तो इसमें कुछ चीजें ऐसी हैं जो कि आपसे पूछी गई है, आपको बताना है कि जो सही है इस पूरी प्रॉपर न्यूज में। तो पूरा डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले आप लोग इसको देख सकते हैं कि क्या क्या चीजें यहाँ पे करी गई थी डिस्कस। तो देखो मैं आपको यहाँ पे सीधा पहले बता देता हूँ कि आंसर सही कौन सा था, ताकि आप लोगों को एक आइडिया हो जाए। आ, तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ इसमें बी और सी ऑप्शन जो है वो सही है, पहला ऑप्शन जो है वो गलत है, क्योंकि जो स्नैक पैलेट्स है या फिर जो सेमी फाइनिश्ड इंग्रेडिएंट्स थे उनको डिक्रीज नहीं करा गया है। बाकी जो है यहाँ पे एग्जाम्पशन दे दी गई है सैटेलाइट लॉन्च के लिए, और साथ ही साथ जो यूनिफॉर्म टैक्स है अट्ठाईस परसेंट का वो लगा दिया गया है हॉर्स रेसिंग और एनिमल ऑनलाइन गेमिंग के ऊपर। ठीक है, तो ये चीज़ भी यहाँ पे बस याद रखिएगा, क्योंकि हर साल ये जो मीटिंग होती है उसके दौरान जो काफ़ी हाईलाइट होती है चीज़ें, तो वो कई बार एग्जाम में देखने को मिल जाती है। सबसे ज़्यादा तो यही था कि कितने परसेंट कर दिया गया है ऑनलाइन गेमिंग पे। अब आप लोग जो ड्रीम इलेवन खेलते हैं, अगर आप एक करोड़ रुपए जीतेंगे तो आपको अट्ठाईस लाख रुपए पहले गवर्नमेंट को देने पड़ेंगे टैक्स की फॉर्म में। ठीक है, तो ये चीज़ भी याद रखना।
नेक्स्ट पे बात करते हैं, अभी रिसेंटली कौन सी कंपनी थी जिसने जो पहली ऐसी सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज बनी है इंडिया की जिसको सर्टिफाइड करा गया है एंटी ब्राइबरी मैनेजमेंट सिस्टम के साथ, इंटरकट इंटरकट यूएसए ने यहाँ पे इसको कराया। तो किसको मिला है ये, कौन सी ऐसी पहली सेंट्रल पब्लिक सेक्टर कंपनी बन चुकी है, एंटरप्राइज बन चुकी है जिसको ये मिला है? तो आ, इसमें आपको याद रखना है किसको मिला है यहाँ पे, आ, तो ये मिला है आपकी ओएनजीसी को, यानी कि oil and natural gas corporation को यहाँ पे इससे सम्मानित करा गया है। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सा ऐसा पहला regional multilingual artificial intelligence news anchor बना है जो कि रिसेंटली टीवी में आया है, ओडिशा टेलीविजन लिमिटेड में इसने यहाँ पे आया। देखो ये जो आप देख रहे हैं ये कोई इंसान नहीं है, ये जो है ये सब जो न्यूज एंकर बनाए गए हैं, ये जो एंकर्स हैं ये अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से आप लोगों की जो न्यूज है वो बोलेंगे आपकी लोकल लैंग्वेज में। एआई बहुत खतरनाक होगा, सब कह रहे हैं, जब होगा तब देखा जाएगा, बट ये जो क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है। तो जो पहली न्यूज एंकर बनाई गई है उसका नाम क्या है? तो देखो उसका नाम है लीजा, ठीक है। इसके अलावा आप लोगों ने भी देखा होगा आजकल आप लोगों को सिद्धू मूसेवाला, आतिफ असलम, अरिजीत सब मिलके एक ही गाना गाते हुए सुनने को मिल रहे हैं। ये सब एआई की वजह से हो रहा है। और हार्डली आपके पास अगर चार से पांच सेकंड की किसी की वॉइस है, आप उसको कन्वर्ट कर सकते हैं किसी भी सॉन्ग में, वो एआई उसको एज it is उसमें लेके आ जाएगा। वैसे ही फोटोग्राफ्स के साथ, वीडियोस के साथ, एआई जनरेटेड वीडियोस, फोटोज बहुत सारी वायरल जो होनी है वो आप लोगों को देखने को मिल रही है। तो ये भी बस शुरुआत है, एआई बहुत दूर तक जाएगा और एआई कितना खतरनाक होगा और कितना हेल्पफुल होगा वो टाइम के साथ ही पता चलेगा। नेक्स्ट पे आते हैं, कौन सी ऐसी कंपनी है जिसने कोलैबोरेट करा है करलेक के साथ ताकि वो इंटरनेशनल पेमेंट गेटवे भी शुरू करेगी मलेशिया में? तो देखो ये करा गया है रेजर पे इंडिया के साथ। रेजर पे इंडिया ने अभी रिसेंटली इसको इनॉग्रेट करा है और लॉन्च करा है कि अब ये मलेशिया में भी जो इंटरनेशनल पेमेंट्स है उसको भी करेंगे। नेक्स्ट पे आते हैं, ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया के प्रेसिडेंट रिसेंटली किसे अपॉइंट करा गया है? तो देखो ये करा गया है शेख तलाल फहाद अल सबा, जो कुवैत से बिलोंग करते हैं, उन्हें नया प्रेसिडेंट बनाया गया है यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे बस इनका नाम याद रखना इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स में ही आपको देखने को मिलता है। नेक्स्ट पे बात करते हैं, आ, कौन सी कंट्री ऐसी है जिसने रिसेंटली नीदरलैंड को हरा के international cricket council men cricket world cup 2023 qualified tournament जीता है। देखो एक अभी जो रिसेंटली यहाँ पे टूर्नामेंट चल रहा है, आ, नीदरलैंड को हराया है यहाँ पे, अभी एक टूर्नामेंट शुरू हुआ था, अभी वर्ल्ड कप जो है आप लोगों ने देखा कहाँ पे खेला जाएगा, वर्ल्ड कप खेला जाएगा इंडिया में, लेकिन एक वर्ल्ड कप क्वालिफायर टूर्नामेंट भी खेला गया था। इसमें जो टॉप दो टीमें थी वो वर्ल्ड कप की टीम्स में ऐड हुई हैं, जो वर्ल्ड कप खेलने इंडिया में आएंगी, जो आप लोगों ने न्यूज़ में भी देखा होगा वेस्ट इंडीज बाहर हो गई, वेस्ट इंडीज वर्ल्ड चैंपियन रह चुकी है बहुत बार, वो बाहर हो चुकी हैं। तो देखो नीदरलैंड ने तो क्वालिफाई करा ही करा, तो इस टूर्नामेंट को किसने जीता? तो ये जीता गया श्रीलंका के द्वारा। अगर आपसे पेपर में मान लीजिए क्वेश्चन पूछा गया जाएगा या ये क्वेश्चन आने के चांसेस बनते हैं कि ICC men cricket world cup qualifier किसने जीता टूर्नामेंट। अब कई बार ये लाइन, ये वर्ड स्किप हो जाता है, तब बच्चे कहते हैं अभी तो वर्ल्ड कप होना बाकी है। तो यहाँ पे याद रखना है श्रीलंका के द्वारा जीता गया है। अभी एशिया कप भी शुरू होने वाला है, तो जितने भी क्रिकेट के फैंस हैं आप लोगों के लिए काफी चीजें आने वाली है। और ये भी कहा जा रहा है कि Jkssb के एग्जाम्स भी शुरू होने वाले हैं, तो अब आप लोग डिसाइड कर लेना कि एशिया कप या Jkssb के एग्जाम्स, वो आप लोगों की कॉल होगी। नेक्स्ट में आते हैं, एक मोबाइल दोस्त ऐप जो है वो शुरू करी गई है ताकि जितने भी गवर्नमेंट और सिटीजन सर्विसेज जो हैं एक्सेस मिल जाएगा गवर्नमेंट टू सिटीजन सर्विसेज का directly from their mobile devices. तो ये किसने शुरू करी है मोबाइल दोस्त ऐप? तो ये करी गई है जम्मू एंड कश्मीर की आ, सरकार के द्वारा। यहाँ पे इसको याद रखना। अब इसको इनलाइन करा गया है किसके साथ? मोबाइल दोस्त ऐप को। ये है आपका मोबाइल हमारा दफ्तर, ठीक है। यहाँ पे इसको याद रखना, ये इसको एक इनिशिएटिव करा गया है ताकि जो सिटीजन सेंट्रिक सर्विसेज हैं उसको यहाँ पे करा जाए। और साथ ही साथ यहाँ पे अगर बात की जाए, ये ऐप डेवलप करी गई है आईटी डिपार्टमेंट जम्मू कश्मीर का, और इसमें किस स्टेट के आईटी डिपार्टमेंट ने हेल्प करी है तो वो करी गई है हरियाणा के डिपार्टमेंट के द्वारा। हरियाणा के डिपार्टमेंट गवर्नमेंट ऑफ हरियाणा ने भी यहाँ पे हेल्प करी है ताकि जो डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन हो और इम्प्रूव्ड एक्सेसिबिलिटी हो जे एंड के रेजिडेंट्स को जो है यहाँ पे मिल जाए, ठीक है। तो यहाँ पे आ, इसको याद रखना। और जब इसका इनॉग्रेशन था तो उसमें उमा शंकर भी आए थे जो कि चीफ मिनिस्टर हैं हरियाणा के, प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं जो चीफ मिनिस्टर के, वो भी यहाँ पे प्रेजेंट थे। अब एक इसमें इस ऐप की बात बारे में अगर मैं थोड़ा सा आपको लास्ट में जाते जाते थोड़ा सा इन्फॉर्म कर दूं तो देखो यहाँ पे कोशिश की जाएगी कि जो साढ़े चार सौ गवर्नमेंट टू सिटीजन सर्विसेज हैं जिसमें आपके सर्टिफिकेट्स आ जाते हैं, लाइसेंस आ जाते हैं, ग्रीवियंस रजिस्ट्रेशन आ जाती है, वेलफेयर स्कीम्स आ जाती हैं, वो सब की सब इस एक सिंगल ऐप में होंगी। यहाँ पे आप लोगों को हेल्पलाइन कनेक्शन मिल जाएंगे ताकि जो गवर्नमेंट के टेंडर्स पड़ते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, जैसे अभी तो फिलहाल आप लोग एस्पिरेंट है तो आपने सोचा होगा कि एपटेक का जो टेंडर था, वैसे ही जितने भी टेंडर इंफॉर्मेशन होती है वो भी यहाँ पे गवर्नमेंट के टेंडर्स की इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। ये पर्टिकुलर Jkssb की बात नहीं कर रहा, पूरी गवर्नमेंट के जो टेंडर्स होंगे उनकी बात कर रहा हूँ। इसके अलावा यहाँ पे आप लोगों को कोई बिल पेमेंट है, ट्रैवल डिटेल्स आपको चाहिए, कोई जॉब एप्लीकेशन है, न्यूज़ अपडेट्स अगर आपको चाहिए, इवेंट इन्फॉर्मेशन चाहिए या कोई इंपॉर्टेंट कॉन्टैक्ट चाहिए, वो सब आपको इस पर्टिकुलर ऐप में मिल जाएंगे। और इसके साथ ही यहाँ पे आपको डिटेल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि किस तरीके से जो एंटरप्रेन्योर्स हैं, बिजनेसेस हैं, उनको अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं।
और मान लीजिए कल को अगर कोई क्राइसिस आ जाती है तो वो यहाँ से हेल्पलाइन नंबर से direct police, fire, medical, disaster management और रैपिड रिस्पॉन्स और असिस्टेंस ड्यूरिंग इमरजेंसीज, ये सब आप लोगों को जो है इस पर्टिकुलर ऐप में मिल जाएगी। तो ये ऐप बहुत ही अच्छी है, आप लोग डाउनलोड भी कर लीजिएगा अगर आपको मिलती है तो प्ले स्टोर पे चेक कर लीजिएगा। तो मोबाइल दोस्त ऐप जो है ये लॉन्च करी गई है जम्मू कश्मीर की गवर्नमेंट के द्वारा। और ये थे हमारे आज के important current affairs. I hope आपको आज की क्लास पसंद आई होगी। तो कल हम बात करेंगे जुलाई थर्ड वीक के ऊपर और फिर जुलाई फोर्थ वीक के साथ खत्म कर देंगे। अगर आप लोग कोई भी कोर्स में एनरोल होना चाहते हैं तो TRIPLE S कोड को यूज कर लीजिएगा, सिर्फ एक दिन के लिए ये ऑफर जो है वो अब अवेलेबल है। तो bye bye, take care, all the very best. मिलते हैं कल नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। Have a nice day, take care.